संजय लीला भंसाली जल्द ही फिल्म gangubai kathiawadi लेकर आ रहे हैं, जिसमें आलिया भट्ट लीड रोल में दिखाई देंगी। फिल्म का टाइटल, पोस्टर और एक्ट्रेस का फर्स्ट कैरेक्टर लुक हाल ही में जारी किया गया है, जिसे शानदार रिस्पॉन्स मिला है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर में गंगूबाई काठियावाड़ी थी कौन, जिन्हें मुंबई की माफिया क्वीन कहा जाता था? आइए हम आपको बताते हैं। भंसाली लेखक एस हुसैन जैदी की किताब माफिया क्वींस ऑफ मुंबई के आधार पर इस फिल्म को बना रहे हैं। किताब के मुताबिक गंगूबाई काठियावाड़ी का असली नाम गंगा हरजीवन दास था और वह गुजरात के एक समृद्ध परिवार से ताल्लुक रखती थी। गंगूबाई एक्ट्रेस बनने का सपना देखती थी और वह इसके लिए मुंबई आना चाहती थी। इस बीच उन्हें अपने पिता के अकाउंटेंट से प्यार हो गया और उन्होंने शादी कर ली। पति के साथ गंगूबाई शादी करने के बाद मुंबई भागकर आ गई। यहीं से उनकी जिंदगी के सबसे बुरे पलों की शुरुआत हो गई। नाजों से पली बड़ी गंगा को उनके पति ने महज पाँच सौ रुपए की खातिर कोठे पर बेच दिया। कोठे पर गंगूबाई को जबरन वैश्यावृत्ति में धकेल दिया गया। इस दौरान गंगूबाई बन चुकी गंगा की मुलाकात मुंबई के कई कुख्यात अपराधियों व माफियाओं से हुई, जो वहां ग्राहक बनकर आते थे। उस दौर में मुंबई के एक इलाके पर कुख्यात डॉन करीम लाला का राज चलता था। कमाठीपुरा भी इसी इलाके में आता था। एक बार गंगूबाई के साथ करीम लाला के गुंडे ने रेप किया। इसका न्याय मांगने के लिए वह करीम लाला के पास गई और इस दौरान उसे राखी भी बांधी। करीम लाला ने अपनी राखी बहन को कमाठीपुरा की कमान दे दी और तब से उस इलाके में फैसले गंगूबाई की इजाजत से होने लगे। इसके बाद गंगूबाई का ऐसा दबदबा कायम हुआ कि लोग उन्हें नाराज करने से भी डरने लगे। बड़े बड़े माफिया, डॉन व गैंग्स के बीच भी उनका दबदबा बनने लगा। गंगूबाई का जीवन जिस तरह बदला, उसका दर्द वह कभी नहीं भूल पाई। वह कभी भी किसी लड़की को अपने कोठों पर जबरन नहीं रखती थी। वह किसी से जबरदस्ती की भी इजाजत नहीं देती थी। वह सेक्स वर्कर और अनाथ बच्चों की स्थिति सुधारने के लिए भी काम करती थी। यूं तो गंगूबाई कमाठीपुरा के स्लम एरिया में ही रहती थी, लेकिन उनके पास दौलत की कमी नहीं थी। साठ के दशक में वह अकेली ऐसी कोठा चलाने वाली महिला थी जो ब्लैक बेंटले कार में ट्रेवल करती थी। मुंबई में वैश्या बाजार हटाने के खिलाफ आंदोलन शुरू हुआ तो इसका नेतृत्व खुद गंगूबाई ने किया। वह भले ही माफिया क्वीन कहलाती थी, लेकिन उन्होंने वैश्यावृत्ति के खिलाफ और यहाँ की महिलाओं की हालत सुधारने के लिए जो कदम उठाए, उसे आज भी याद किया जाता है। कमाठीपुरा में उनकी मूर्ति भी लगी है। साथ ही इलाके में कई जगह उनकी तस्वीरें भी दीवार पर लगी दिखती हैं। Bureau report, Mradubhashi news. Video को लाइक और शेयर करें। Mradubhashi से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें।